जय माता दी दोस्तों। तो फाइनली माता का बुलावा आया है और हम पहुंच गए हैं श्री माता वैष्णो देवी katra दर्शन करने। हम katra आए हैं श्री शक्ति एक्सप्रेस में। ये शाम को 7 बजे दिल्ली से चलती है और katra सुबह 5 से 7 बजे के बीच में पहुंचा देती है।
तो हम katra पहुंच गए हैं। ये अनिक के साथ हमारी थर्ड यात्रा है वैष्णो देवी की। यहाँ निखिल और अनिक आगे जा रहे हैं। आगे मैं आपको दिखाती हूँ व्यूज़ ऊपर से। जस्ट अभी प्लेटफॉर्म पे आए हैं। कल हमारी ट्रेन थी यहाँ से, दिल्ली से, और अब हम katra में हैं।
katra का रेलवे स्टेशन काफ़ी वेल मेंटेन्ड है।
सी ऊपर का व्यू कितना प्यारा है।
और ये है नज़ारा katra रेलवे स्टेशन से बाहर निकलते ही पर्वत का। यहाँ एक अलग ही सुकून मिलता है जब भी हम यहाँ आते हैं और हमेशा श्रद्धालुओं की भीड़ यहाँ रहती है।
अनिक हाय। तो अब हम चले आगे, थोड़ा फ्रेश होएंगे और फिर यात्रा स्टार्ट करेंगे।
और ये है यात्रा रजिस्ट्रेशन काउंटर, जहाँ से आपको अपना RFID card बनाना होगा। आप जितने भी लोग आए हैं सबको यहाँ लाइन में खड़े होकर RFID card बनाना होगा, मैंडेटरी है।
ब्रेकफास्ट करके हम चल पड़े हैं यात्रा स्टार्ट करने की ओर। तो देखिए कितना रश है यहाँ पर। हमने होटल जो है पास में ही लिया है यात्रा स्टार्ट करने के, तो हम वॉक करके ही आ रहे हैं यहाँ तक। क्या अच्छा व्यू है एकदम, वेदर एकदम प्लीजेंट है, बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं लग रही। तो चलिए आगे यात्रा में बने रहिए हमारे साथ। तो ये सुंदर पहाड़ियाँ और ये भवन की एंट्री, यहाँ से हम चढ़ाई शुरू करेंगे अब।
इस बार श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ है। फ्रिस्किंग पॉइंट पे काफ़ी लंबी लाइन है चेकिंग के लिए। हम थोड़ा लेट हो गए थे तो हमने भवन तक जाने के लिए घोड़ा प्रेफर किया। अनिक भी काफ़ी थक गया था। घोड़े से भवन तक का सफ़र आप अराउंड 2.5 घंटे में कवर कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा नहीं रुकते तो। और देखते ही देखते 10-12 मिनट में चरण पादुका मंदिर आ गया। आप देख सकते हैं कितनी भीड़ है श्रद्धालुओं की। घोड़े से भवन तक का किराया 1200 रुपये है, बट जब भीड़ होती है तो घोड़े वाले कुछ भी पैसे मांगते हैं, 2000 तक मांगते हैं। हमने भी यहाँ 1500 रुपये दिए थे। और थोड़ा सा ऊपर आते ही आपको हर थोड़ी देर में ऐसे नज़ारे दिखते रहेंगे। आपको पूरा katra शहर यहाँ से दिखता है, काफ़ी सुंदर नज़ारे आते हैं।
अगर आप vaishno devi की यात्रा पैदल नहीं कर सकते तो आप यहाँ पे हेलीकॉप्टर से भी आ सकते हैं। हेलीकॉप्टर का किराया 2100 रुपये है, या आप पालकी भी कर सकते हैं। पालकी 4000 रुपये की है और घोड़े का तो मैंने आपको बता ही दिया 1200 रुपये है, पर पीक सीज़न में ये कुछ भी चार्जेस मांगते हैं। अभी हमें 1.5 घंटा ही हुआ है और हम ardhkuwari के पास पहुँच गए हैं। ये घोड़ों का रेस्टिंग पॉइंट है। तो 1.5 घंटे में हम ardhkuwari भवन पहुंच गए हैं। और ये katra के नज़ारे ardhkuwari भवन से, बहुत ही सुंदर व्यू।
बाय
मानना नहीं है तो कर दो हॉर्स। मैं इनको ले रही हूँ, मामा ले रही है। अभी तो मना कर रहे थे हॉर्स पे बैठने के लिए कि मैं हॉर्स पे नहीं बैठूंगा, याद मत दिलाओ।
bye Anik bye.
और ardhkuwari भवन से चलते ही फिर से ही ये अद्भुत नज़ारे। जब आप घोड़े से जाते हैं तो आप हत्थी मत्था वाला रास्ता हम लेते हैं और घोड़ों के लिए एक बाईपास बनाया हुआ है जो ardhkuwari मंदिर के पीछे पीछे से जाता है। ये ardhkuwari मंदिर के सामने से घोड़े नहीं जाते हैं क्योंकि वहाँ काफ़ी भीड़ होती है। और ये है ardhkuwari भवन। यहाँ पे 2 दिन की वेटिंग थी, हम यहाँ दर्शन नहीं कर पाए।
जय माता दी, जय माता दी। अनिक हाय।
पूरी यात्रा में आपको ऐसी चहल पहल दिखती रहेगी। हर जगह ढोल और माता के जयकारे आपको सुनाई देते रहेंगे।
और 2 घंटे बाद हम सांझी छत के पास पहुंच चुके हैं। यहाँ से हेलीकॉप्टर सर्विसेज आप अवेल कर सकते हैं। सांझी छत से भवन का रास्ता पैदल आधे घंटे का है और अगर आप घोड़ा लेते हैं तो 10 मिनट में आप भवन के पास पहुंच जाएंगे। और हेलीकॉप्टर मुश्किल से 90 सेकंड लेता है ऊपर से नीचे जाने में या नीचे से ऊपर आने में। तो आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं आपको यात्रा कैसे करनी है। हेलीकॉप्टर की ऑफलाइन बुकिंग के लिए आप निहारिका भवन जा सकते हैं, वहाँ पे इसका काउंटर है। सांझी छत से आगे बढ़ते ही माता वैष्णो देवी भवन के ये पावन दर्शन, ये सच में अद्भुत नज़ारा है। आप कमेंट सेक्शन में बताइए आप लास्ट कब वैष्णो देवी गए थे या कब जाने वाले हैं, और ज़रूर जय माता दी लिखिए। भवन में कैमरा या मोबाइल अलाउड नहीं है तो हम वहाँ कुछ शूट नहीं कर पाए। श्री माता वैष्णो देवी जी के दर्शन करने के बाद हम आए बाबा भैरवनाथ जी के मंदिर। जब हम यहाँ पहुँचे तो यहाँ आरती हो रही थी और यहाँ बाहर ही संगत को रोका हुआ था, तो हमने आरती होने का वेट किया। उसके बाद हमने अंदर से दर्शन किए। यहाँ भी अंदर मोबाइल अलाउड नहीं था तो अंदर का व्यू मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगा।
इतना अमेजिंग व्यू है, सीधा लाइव दर्शन हो रहे हैं मंदिर के, महाआरती के, इतनी बड़ी स्क्रीन के ऊपर। ये है भैरव वाली छत, भैरव मंदिर के जस्ट सामने है। बहुत श्रद्धालु लोग आए हुए हैं यहाँ पर और अनिक भी इंजॉय कर रहा है। अनिक हाय। <laughs> अनिक थोड़ा थक गया है, बच्चे थोड़े से इरिटेट हो ही जाते हैं ऐसे। काफी रश है एक्चुअली।
तो इस टाइम यहाँ पे आरती चल रही है और काफ़ी भीड़ है।
चलिए आपको भैरव घाटी से माता वैष्णो देवी जी का मंदिर रात को कैसे दिखता है वो देखते हैं।
और देखते हैं यहाँ से भवन कैसा दिख रहा है।
और ये रहा श्री माता वैष्णो देवी जी का भवन। ये सच में अद्भुत है, रात को तो और भी अच्छा लग रहा है।
जय माता, बहुत ही अद्भुत नज़ारा।
अभी यहाँ पे बारिश हुई है तो यहाँ पे बादल नहीं है और माता वैष्णो देवी के दर्शन बहुत अच्छे से हो रहे हैं। आप यहाँ जब भी आएँ तो अपने साथ ज़रूर गर्म कपड़े और बारिश से बचने का सामान ज़रूर लाएं, क्योंकि यहाँ मौसम का बिल्कुल नहीं पता चलता, कभी भी ठंड और बारिश हो जाती है।
बारिश हो रही है।
तो हम दर्शन करने के बाद नीचे katra मार्केट आ गए हैं और ये कुछ नज़ारा है त्रिकुट पर्वत का रात को। यहाँ हमेशा चहल पहल रहती है, तो आप अपनी यात्रा कभी भी शुरू कर सकते हैं। आपको हमेशा श्रद्धालु मिलेंगे यात्रा करते हुए। तो आपको ये यात्रा हमारी कैसी लगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय माता दी लिख के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. जय माता दी।